हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class 9 की मैथ से चैप्टर नंबर 1 नंबर सिस्टम से लिया गया है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए video को शुरू करते हैं, देखते हैं कि इसको number line पर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। Locate square root 3 on the number line. तो क्वेश्चन है हमारे पास कि जो स्क्वायर √3 है इसको number line पर रिप्रेजेंट करना है। इसको number line पर रिप्रेजेंट करेंगे, लेकिन उससे पहले इसका हम कुछ सॉल्यूशन देख लेते हैं। सॉल्यूशन, अब देखो, मान लेते हैं कि हमारे पास ये कोई लेंथ है OA, और जो OA है वो स्क्वायर रूट 2 यूनिट है। कितना है? स्क्वायर रूट 2 यूनिट है। और यहाँ पर कोई परपेंडिकुलर है O से OB, और ये कितना है? ये 1 यूनिट है। ठीक है, अब इन दोनों को जब मिलाएंगे ऐसे तो ये जो OB आएगा ये हमारा आ जाएगा स्क्वायर √3। कितना आ जाएगा? स्क्वायर √3 आ जाएगा। ठीक है, तो इसी को हम राइट करते हैं, let length OA is equal to square root 2 unit and perpendicular AB is equal to 1 unit. Then by using Pythagoras theorem we have, okay, तो हमने क्या लिखा है यहाँ पर, let length OA is equal to square root 2 unit and perpendicular AB is equal to 1 unit. Then by using Pythagoras theorem we have, देखो पाइथागोरस थ्योरम होता क्या है? पाइथागोरस थ्योरम ये कहता है कि हाइपोटेनियस का square is equal to base square plus perpendicular square. अब यहाँ पर देखो जो एंगल 90 डिग्री होता है उसके जस्ट सामने हाइपोटेनियस होता है, मतलब कि जो OB है ये हाइपोटेनियस है, तो यहाँ पर हो जाएगा OB का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर ये वाला जो एंगल है तो इसे सटी हुई लाइन जो होती है उसे हम बेस कहते हैं, तो यहाँ पर बेस है OA, OA का स्क्वायर, और ये वाला जो होता है ये परपेंडिकुलर होता है, तो जो AB हो गया वो हो गया परपेंडिकुलर। तो फार्मूला क्या बना हमारा इस फिगर के according, OB square is equal to OA square plus AB square. इसी फार्मूले का यूज हम यहाँ पर करेंगे।
सो, यहाँ पर हो जाएगा O B square is equal to O A square plus A B square. Okay, अब देखो यहाँ से हम स्क्वायर हटाएंगे तो क्या होगा, O B is equal to, अगर इधर से हम स्क्वायर हटाएंगे तो इधर स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो ये हो जाएगा O A square plus A B square. Okay, अब यहाँ पर देखो ओ ए की वैल्यू आपने कितना लेट कर रखा है, आपने स्क्वायर रूट टू यूनिट लेट कर रखा है, तो यहाँ पे रख दीजिए square root two whole square plus A B का आपने क्या मान रखा है, ए बी का आपने वन यूनिट मान रखा है, तो यहाँ पर वन रख दीजिए। ठीक, आप ध्यान से देखना यहाँ पर ये वाला जो स्क्वायर रूट है ये पहले से है और ये वाला जो स्क्वायर रूट है ये हमने मान रखा है, तो यहाँ पर दो स्क्वायर रूट आएंगे, इस बात का ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, अगर आप स्क्वायर रूट टू का होल स्क्वायर करोगे तो ये आएगा टू और वन का स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा वन, तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा स्क्वायर root 3. तो O B is equal to कितना हो गया, O B is equal to square root three. तो यहाँ से O B is equal to हो गया आपका स्क्वायर root 3. आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, फिर हम इसे number line पे रिप्रेजेंट करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, अब हम स्क्वायर root 3 को number line पे रिप्रेजेंट करेंगे। Locate square root three on the number line. Okay, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो इंच वाला स्केल है, यानी कि one inch is equal to one unit let करेंगे हम लोग। ठीक है, आप चाहें तो आप वन सेंटीमीटर को भी वन यूनिट ले सकते हैं, लेकिन जब मैं वन इंच को लूँगा तो थोड़ा बड़ा बड़ा दिखाई देगा और सुंदर लगेगा। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। देखो आप अगर लाइन ड्रॉ करें तो कोशिश करें कि आपकी लाइन पतली होनी चाहिए। ठीक है, ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी। अब यहाँ पर देखो मार्किंग कर लेंगे, ये जीरो हो जाएगा, ये प्लस वन हो जाएगा, ये भी प्लस टू हो जाएगा, इधर माइनस वन और इधर माइनस टू। आप चाहें तो इसके आगे की यूनिट्स ले सकते हैं, जैसे कि plus three, plus four, minus three, minus four, लेकिन इतने से काम चल जाएगा तो मैं आगे नहीं ले रहा हूँ। ठीक, कोई भी लाइन होती है तो उसके दोनों साइड में एरो होता है, तो यहाँ पर हम एरो बना देंगे। अब यहाँ पर हो जाएगा हमारा zero plus one plus two minus one minus two. Okay, अब सबसे पहले क्या करेंगे कि हम जीरो वाले पॉइंट को ओ लेट कर लेंगे। क्या? ओ। इस पॉइंट को क्या लेट कर लेंगे? ओ। और ये पॉइंट हो जाएगा हमारा ए। क्या हो जाएगा? ए। अब हम पॉइंट ए से 90 डिग्री का लाइन ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो ये है हमारा प्रोटेक्टर और इसकी हेल्प से हम 90 डिग्री की लाइन को ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो ये हमने 90 डिग्री मार्क कर लिया है। अच्छा देखो, यहाँ पर मैं प्रोटेक्टर इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि हमें स्क्वायर √3 बनाने के लिए एक और 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, तो इससे हमें काफ़ी हेल्प रहेगा। तो यहाँ पे कोशिश करें कि आपकी लाइन काफ़ी पतली रहे, ठीक है। ये हो गया हमारा एक 90 डिग्री की लाइन। अब यहाँ पर भी हम 1 यूनिट को मार्क कर लेंगे क्योंकि हमें सबसे पहले स्क्वायर रूट टू बनाना रहेगा। क्या बनाना रहेगा? सबसे पहले हमें स्क्वायर रूट टू बनाना रहेगा। तो ये हमारा हो गया 1 यूनिट। अब क्या करेंगे हम, इसको बी लेट कर लेंगे। क्या लेट कर लेंगे? बी। इस ओ बी को मिला देंगे। क्या कर देंगे? इस ओ बी को मिला देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ओ बी, ओके। अब हम क्या करेंगे, देखो बी को सेंटर मान लेंगे और बी से ओ बी पर एक 90 डिग्री की लाइन और बनाएंगे। अब ध्यान रखना, जैसे बहुत बच्चे यहाँ पर गलती करते हैं, वो ऐसे ड्रॉ करने लगते हैं 90 डिग्री, ये गलत है। हमें ओ बी, ओ बी माने कि ये वाला, इस पर 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ करना है। तो उसके लिए देखो क्या करना होगा, ये वाली जो लाइन है, ये वाली, इस लाइन पे रखना है। तो देखो ये वाली लाइन को हमने इस लाइन पे रख लिया। अब इसका जो बीच वाला पॉइंट है उसको बी पे लाएंगे, ठीक। देखो बी पर बिल्कुल है, ये बीच वाला पॉइंट बी पर है और ये लाइन इस लाइन से मैच कर रही है। अब हमें यहाँ पर 90 डिग्री को मार्क करना है। ये 90 डिग्री का मार्क कर लिया हमने। अब इस लाइन को मिला देंगे, ठीक है। अब इसको ऐसे मिला देंगे और अगेन हम यहाँ पर 1 यूनिट को कट करेंगे, मीन्स 1 इंच को कट कर लेंगे, ठीक है। आप इसे कंपास से भी कर सकते हैं, स्केल से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने 1 इंच को कट कर लिया, ठीक है। अब इसको मिला देंगे, इस पॉइंट को ओ से मिला देंगे और let us suppose I give the name of this point is C. O C को हमने मिला दिया। अब ये जो ओ सी डिस्टेंस है ना, ये हमारा स्क्वायर √3 होगा और ये जो ओ बी डिस्टेंस है ये हमारा स्क्वायर रूट टू होगा। मीन्स स्क्वायर √3 बनाने के लिए पहले आप स्क्वायर रूट टू बनाइए, फिर एक यूनिट और बढ़ा करके स्क्वायर √3 बनाइए। इसी प्रकार से अगर आपको स्क्वायर रूट फोर बनाना होता तो यहाँ पर एक यूनिट और बढ़ा देते 90 डिग्री बना करके और उसको मिला देते, लेकिन हमें स्क्वायर √3 बनाना है तो यहीं तक रखेंगे। अब देखो क्या करेंगे, हम यहाँ पर पॉइंट ओ को एज ए सेंटर कंसीडर करेंगे। Consider point O as a centre and take a distance of O C, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ओ सी डिस्टेंस, थोड़ा सा छोटा पड़ रहा है। और इस ओ सी डिस्टेंस की हेल्प से हम यहाँ पर एक आर्क लगा देंगे number line पर, ठीक है। तो ये लगा दिया हमने आर्क।
ठीक है, ये आर्क हमने लगा दिया। तो आप देख सकते हैं कि ये जो आर्क है इस number line को बिल्कुल इस पॉइंट पर कट कर रहा है। Let us suppose this point is D, हमने इस पॉइंट को क्या माना, डी। आप ध्यान से देखना, ये जो डी वाला पॉइंट है ना, यही हमारा है स्क्वायर √3। कितना है स्क्वायर √3। लेकिन ध्यान रखना ये पॉइंट स्क्वायर √3 नहीं है, इस ओ से डी तक की डिस्टेंस स्क्वायर √3 है। तो यहाँ पर हो जाएगा O D, O D is equal to square root three. अब जिस लाइन को हमें दिखाना था उसको हम हाईलाइट कर देंगे। जैसे कि हमें ये ओ डी दिखाना था तो इस ओ डी को हम क्या कर देंगे, हाईलाइट, यानी कि यही डिस्टेंस थी जिसको हमें number line पर दिखाना था। ठीक, ये ओ हो गया, ये डी हो गया, इसको हमने हाईलाइट कर दिया। अब देखो ये हमारी number line है और इस number line पर ये डिस्टेंस है जो ओ डी है, O D is equal to square root three है। तो हमारा कंस्ट्रक्शन डन हो गया। सो अंत में हम एक लाइन राइट करेंगे, then D correspond to square root three on the number line, on the number line. तो आंसर क्या हो जाएगा, then D corresponds to square root three on the number line. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहे तो video को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।